दूस्तो आज मैं बहुत डिलिसियस शांदार ऐस सब्जी बना रही है जो आपने सोची नहीं होगी जो मार्केट में हमारे बहुत चोटे-चोटे आलुओ आते हैं बिल्कुल चोट-चोटे इसको मैंने इसके अंदर फॉक से छेत कर दिया सब भी आलुओ में एक इक आलुओ के लिए उती हुए उन्हें तो कच्छी अरी धनिया को खाना चाहिए तो नहीं खा सकते चटनी के फारम में जरूर कहते हैं लेकिन सब्जी के रूप में आप इसको आध देखेंगे कैसे अलू के साथ हरी धनिया की सब्जी कैसे बद्धी हैं इस तरह से हमने मसाला चोते कर द बहुत अलग पाइप की सब्जी है दोस्तों हम आलू की सब्दी वैसे सूखी बनाते रहे हैं आलू और हरीधनिया की सब्जी ऐसी आपने कभी बनाने की सोची भी रहोगी इसे सोग सारी हरीधनिया पड़ती है और इस तरह से यह हो रहा है हमारा अलू पसालो में नमक ताल च सूखा पाउडर भी मिलाँगी घनिया का अब आज हमारी सब्सक्राइब को हरी घनिया को लेकर बनुझा है तो आज मेरी सब्सक्राइब पर इस तुरा रहा हरी द्धनिया की बहुत हरी द्धनिया भाय से इसको चलाएंगी दोस्तों wonder कि तौने सारकारं टाली एंद बहुत सारा लग राया। एक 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 आलम में की देखार लिए हमारे सब्धी कोटेग कर दोटी होगी। मेरिया मैं हमेशा बनाती हूँ क्योंकि हरीधनिया मुझे पता है स्वास के लिए अच्छा होता है हाई डिट की रोगों के लिए बहुत ही फायदे मैंने बालों के लिए स्कीन को अच्छा रखता है और सबची की सोगा तो बनाती कि देखे इस तरह से दोस्तों ऐसे सब्ची आपने नहीं देखी हो कि तूरी हरी दनिया से आलू से लिप्ती हो तो दोस्तों मैंने आज आप लोगो खिले बनाया छोटे आलू की हरी धनिया भरावन सब्ची देखिए दोस्तों यह कि इतनी बढ़िया लग रही है देखने में अरी-अरी लाल और हमारे पूटी पराटा पूरी किसी भी सब्ची के साथ इसको आप खा सकते हैं और यह बहुत अच्छी लगती है दोस्तों सिर्फ जरूर बनाएं दोस्तों यह सेहर के लिए बहुत फाइदेबन है यह सब्ची हमारी छोटे आलू की हरी धनिया सब्ची